हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel Mahan sir में। और हम लेके आए हैं आज पॉलिटी के बेस्ट क्वेश्चन। ये पंद्रह क्वेश्चन आपकी तैयारी के लिए होंगे, एक बहुत ही बड़ा कारगर सिद्ध होने वाले हैं। अगर ये पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन की सीरीज आप करते रहते हैं जिसमें पाँच छः मिनट ही लगते हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चन होते हैं जो कि हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको क्या है ना, आपको पता भी नहीं चलेगा आपकी तैयारी कब हो गई, आपने कब क्वेश्चन किए, कब आप मतलब एक एंटरटेनमेंट होते होते आप बहुत चीज़ों को सीख चुके होंगे, बहुत क्वेश्चन कर चुके होंगे। और बहुत क्वेश्चन जब कर चुके होंगे, जब ऐसा क्वेश्चन आपके पास आएगा तो आप उसको हैंडल कर पाएंगे। तो शुरू करते हैं इसका आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, क्या है, एक सौ छियानवे नंबर का क्वेश्चन है। लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? कोई भी लाभ का पद आपने पढ़ा होगा संविधान में कि लाभ का पद होता है कि ये मतलब ये लाभ का पद वो लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए, ऐसे आपके क्वेश्चन पढ़े होंगे। तो लाभ का पद का ये निर्णय कौन करता है? क्या संसदीय या संघीय संसद करती है, राष्ट्रपति या राज्यपाल करते हैं, उच्चतम न्यायालय करेगा या संघ लोक सेवा आयोग करेगा? तो इसका जो सही आंसर है ये सिर्फ राष्ट्रपति और राज्यपाल के हाथ में है कि लाभ का पद कौन सा है उसको डिसाइड करने का हक इनको ही है, इनको ही ये अधिकार दिया गया है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट जवाब। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो अध्यक्ष तो एक ही होता है जो संविधान के अकॉर्डिंग होता है, क्या राष्ट्रपति होता है आपका भारत का संवैधानिक अध्यक्ष। तो ऑप्शन क्या है आपका, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट जवाब होता है, यानी कि ऑप्शन ए राष्ट्रपति। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो आप लोगों को बताना है कि राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। ऑप्शन ए तीन, तेरह, उन्नीस या डी आपका बारह। तो इसमें इसका जो सही आंसर है राज्यसभा के बारह सदस्यों को वो मनोनीत कर सकता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। अब ऑप्शन देख के आपको बताना है क्या संसद के द्वारा किया गया था, निर्वाचक मंडल द्वारा किया गया था, भारत की जनता द्वारा किया गया था या संविधान सभा द्वारा किया गया था। तो इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन डी बिल्कुल राइट जवाब है, क्योंकि उस समय ऐसा कुछ भी नहीं था, सिर्फ संविधान सभा ही थी, तो संविधान सभा के द्वारा ही इसको इनको चुना गया था। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा? ऐसा कौन व्यक्ति है जो धर्मनिरपेक्षता को क्या बोलता रहा, सर्वधर्म समभाव, यानी कि सभी धर्म समान हैं और सभी धर्मों को समान भाव से भारत देखता है। तो ऐसा कौन सा राष्ट्रपति था जो कहता रहा? क्या राजेंद्र प्रसाद थे, जाकिर हुसैन थे, ज्ञानी जैल सिंह थे, और ये आपके कौन है, डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। तो यही आपका सही आंसर है डॉक्टर एस राधाकृष्णन, यानी कि सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनके जिनके जन्मदिन पे आपका शिक्षक दिवस तक मनाया जाता है। तो ये इतने महान व्यक्ति हुए हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका आंसर हमने देख ही लिया। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, संसद में कौन शामिल नहीं है? बताना है आपको, क्या राष्ट्रपति शामिल है, क्या राज्यसभा शामिल है, या लोकसभा शामिल है, या मुख्य निर्वाचन इसमें इसमें नहीं शामिल है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब, क्या मुख्य निर्वाचन आयुक्त इसमें शामिल नहीं होता है। बाकी ये तीनों क्या हैं, इसके अंग हैं, राज्यसभा लोकसभा। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है। कौन व्यक्ति है जो युद्ध या शांति की घोषणा कर सकता है? तो ऐसा सिर्फ एक ही व्यक्ति है भारत में, और वो है भारत का राष्ट्रपति, जो जब चाहे युद्ध करवा दे, जब चाहे शांति की घोषणा कर दे। तो ये आपका कौन है? राष्ट्रपति, यानी ऑप्शन बी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति है? बताना है आप लोगों को, भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी ऐसी पावर है जिसे वीटो कहा जा सकता है? निलंबित निषेध है, पूर्ण निषेध है, ये निलंबित भी कर सकता है किसी भी चीज को और पूर्ण भी निषेध कर सकता है। क्या कर सकता है? पूरी तरीके से उसको खारिज कर सकता है, या फिर उस चीज को अपने पॉकेट में रख सकता है, यानी उसको टाल सकता है थोड़े दिनों के लिए। तो ये पॉकेट वीटो भी है, इस यानी ये सारी शक्तियां उसके पास होती हैं। तो ये वीटो पावर आपकी सभी उसके पास हैं, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता? आपको बताना है इनमें से कौन है जो भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता। राज्यसभा है, लोकसभा है, या विधानसभा है, या फिर विधान परिषद है। तो इसका सही आंसर क्या है? विधान परिषद भाग नहीं लेती है, बाकी आपके सभी लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, सभी भाग लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। तो सही ऑप्शन आपका क्या है? Option C. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक ही व्यक्ति को कितनी बार भारत का राष्ट्रपति बनाया जा सकता है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत का राष्ट्रपति आप कितनी बार बन सकते हो? क्या कई बार बन सकते हो, क्या दो बार बन सकते हो, या तीन बार, या सिर्फ एक बार? तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो क्या है? वो आंसर आपका क्या है? ऑप्शन ए, यानी कि कई बार, यानी आप चाहें तो जितनी बार राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं और आप जीत भी सकते हैं। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन ए होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लोकसभा का नेता कौन होता है? क्या प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता होता है, क्या राष्ट्रपति होता है, या उपराष्ट्रपति होता है? तो लोकसभा का जो नेता होता है वो आपका प्रधानमंत्री होता है, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जा सकता है? तो अविश्वास प्रस्ताव मतलब जो भी करंट सरकार होती है उसके खिलाफ लाया जाता है, और ये इसलिए लाया जाता है कि वो सरकार जो है वो सरकार जो है वो सही परिप्रेक्ष्य में काम नहीं कर पा रही है, तो उसके खिलाफ आपका लाया जाता है अविश्वास प्रस्ताव। और फिर अगर अविश्वास प्रस्ताव में वो सरकार अगर गिर जाती है विश्वास पे नहीं खरा उतरती है तो उसको अपने पद से हटना होता है, यानी उसे सरकार को हटना पड़ता है और एक नई गवर्नमेंट वहाँ पे आती है। तो ये आपका कहाँ पे लाया जाता है? ये आपका लोकसभा में लाया जाता है। कहाँ? लोकसभा में लाया जाता है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जाती है? क्या उसको स्थगित किया जा सकता है यानी स्थगन द्वारा, या विघटन किया जा सकता है, लोकसभा विघटित हो जाए तो, क्या सत्रावसान द्वारा? तो ये तीनों तीनों तरीके आपके क्या हैं, मीटिंग को भंग करने के तरीके हैं, समाप्त करने के तरीके हैं। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट जवाब होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लोकसभा सदस्य अपना त्यागपत्र किसको देता है? बताइए, लोकसभा का जो सदस्य है वो अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो वो जो अपना त्यागपत्र क्या प्रधानमंत्री को देके जाता है या राष्ट्रपति को देता है, या फिर आप बताइए वो आपका क्या है, लोकसभा अध्यक्ष को देता है। तो इसका सही आंसर आपका क्या है? ऑप्शन सी बिल्कुल राइट जवाब है, वो लोकसभा अध्यक्ष को देता है, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। लोकसभा सदस्यों के निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों पर निर्णय कौन करता है? कौन कहता है कि लोकसभा के जो सदस्य हैं वे निर्योग्य हैं? मतलब ये कौन प्रश्न कर सकता है? लोकसभा अध्यक्ष कर सकता है, राष्ट्रपति कर सकता है, संसदीय मामलों के मंत्री कर सकते हैं। तो लोकसभा की बात है तो लोकसभा अध्यक्ष ही करेगा। इसका ऑप्शन क्या होना चाहिए? बिल्कुल ए होना चाहिए। फिर भी एक बार चेक करते हैं दोस्तों, क्या है इसका सही जवाब? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। तो कैसे लगे दोस्तों आप लोगों को ये क्वेश्चन बताइएगा। अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।